नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, क्या आपको कभी ऐसा सपना आया है जिसमें आप किसी ऐसे व्यक्ति को देखते हैं जिसकी मृत्यु हो चुकी है, या आपका कोई अपना व्यक्ति जिसे आप जानते हैं और जो इस दुनिया में नहीं है, लेकिन फिर भी आपको उनका सपना आता है? तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आज हम आपको सपनों के कुछ ऐसे रहस्यों के बारे में बताने जा रहे हैं जो इससे पहले आपने कभी नहीं सुने होंगे। दोस्तों, भले ही विज्ञान कितनी भी तरक्की क्यों न कर ले, लेकिन वह आज तक सपनों के रहस्यों के बारे में जान नहीं पाया है, क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि लोग जो सपने में देखते हैं वो सच हो जाता है। शायद आपके भी साथ कभी ऐसा हुआ हो, कभी कोई घटना होते हुए आप सपने में देख लेते हैं और जागने के बाद आपके साथ वही घटना घटती है जो आपने सपने में देखा था। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है? तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। प्राचीन ऋषि मुनियों ने अपने योग अभ्यास से स्वप्न शास्त्र की निर्मित की है और इसमें सपनों से जुड़े कई ऐसे राज बताए गए हैं जिन्हें विज्ञान भी आज तक समझ नहीं पाया है। स्वप्न शास्त्र में कई प्रकार के सपनों का वर्णन मिलता है। सपनों में जानवरों का दिखना, सपने में पंचतत्वों को देखना, ईश्वर का दिखाई देना तथा भूतों एवं राक्षसों को सपने में देखना। इसके साथ ही मरे हुए लोगों को सपने में देखने का एक अलग ही मतलब होता है। आज हम आपको स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में मरे हुए लोगों को देखने का क्या अर्थ होता है, इसके बारे में बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि ये जानकारी आपके काम आ सकती है। इन तथ्यों को जानने के बाद आपको भी महसूस हो जाएगा कि आपके भी साथ कभी ऐसा हुआ है, लेकिन आप इन पर गौर नहीं करते और भूल जाते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, आपसे एक छोटी सी विनती है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही उस घंटे को दबाना ना भूलें ताकि हमारी रहस्यमयी जानकारी वाली वीडियो आप तक जल्दी पहुंच सके। आइए दोस्तों, जान लेते हैं सपने में मरे हुए लोगों को देखने का क्या अर्थ होता है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में अगर मरे हुए लोग दिखाई देते हैं तो वह आपको किसी संकट के बारे में आगाह कर रहे हैं, यानी कि मरे हुए व्यक्ति किसी तरह का संदेश देने के लिए सपने में आते हैं। अगर सपने में आपका कोई प्रियजन आता है तो वह आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए भविष्य में आने वाली परेशानियों से पहले ही अवगत करा देते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु किसी बीमारी के कारण हुई है और सपने में आपको वह व्यक्ति स्वस्थ और तंदुरुस्त दिखाई देता है तो इसका अर्थ यह है कि उस इंसान ने कई और जन्म ले लिया है और वह आपसे ये बताने आया है कि अब आप उनके विषय में शोक करना छोड़ दे और अपने जीवन में खुश रहे। अगर कोई स्वस्थ व्यक्ति किसी आकस्मिक कारण से मर जाता है और वह आपके सपने में बीमार दिखाई देता है तो इसका अर्थ यह है कि वह आपसे कुछ चाहता है, उसकी कोई अधूरी इच्छा रह गई है और वह आपको इस इच्छा को पूर्ण करने का आग्रह करने बार बार सपने में आता है। इसलिए सपने में वह व्यक्ति जिस ओर इशारा करे उस ओर आपको ध्यान देना चाहिए। सपने में किसी जीवित इंसान की मृत्यु दिखाई देना अच्छा संकेत माना गया है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार ऐसा सपना देखने से उस व्यक्ति की आयु में वृद्धि होने का संकेत होता है। अगर कोई मृत परिजन आपके सपने में आता है और आपसे कोई बात नहीं करता, केवल मौन ही खड़ा रहता है, तो इसका अर्थ यह है कि वह आपको किसी गलत कार्य को करने से रोकने का संकेत दे रहा है या फिर आप जीवन में कोई गलत निर्णय लेने जा रहे हैं जो आपको नहीं लेना चाहिए। अगर सपने में कोई मृत परिजन आपको आशीर्वाद देता है तो यह शुभ संकेत माना गया है। इसका अर्थ है कि आपको आपके कार्य में सफलता मिलने वाली है। अगर मृतक व्यक्ति सपने में उदास दिखाई दे तो वह आपके किसी कार्य से नाराज है। अगर मृतक व्यक्ति सपने में निर्वस्त्र, बिना जूते चप्पल के या फिर भूखा दिखाई देता है तो इसका मतलब वह आपसे इन चीजों की इच्छा जता रहा है। इसके लिए आप किसी मंदिर में जाकर या ब्राह्मणों को इन चीजों का दान करें। अगर मृतक व्यक्ति सपने में चमकता हुआ दिखाई दे या फिर दूर आकाश में दिखाई दे तो इसका अर्थ यह है कि उसको मोक्ष की प्राप्ति हो चुकी है। तो दोस्तों, ये थे स्वप्न शास्त्र में बताए गए मरे हुए व्यक्ति को सपने में देखने के कुछ रहस्य। क्या आपको भी सपने में मृतक व्यक्ति दिखाई देते हैं तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसी रहस्यमयी जानकारी वाले वीडियो देख सके। धन्यवाद।